हेलो दोस्तों, let's crack it में आप लोगों का स्वागत है। और जो थंबनेल पर आप आर्टिकल देख रहे हैं, हम उस आर्टिकल को पूरा डिस्कस करने वाले हैं। उस आर्टिकल की जो आपको हेडलाइन मिलेगी वो मिलेगी आपकी empowering nature with biocentric jurisprudence. कहने का मतलब ये है कि आप जब न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो ऐसे आर्टिकल पढ़िए जो कि आपको दूसरे लोग कवर नहीं कराएंगे अपने मंथली कंपाइलेशन के अंदर। ठीक है, बर्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस मिला है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसमें घुस घुस के करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि हम इसको न्यूज़पेपर से पढ़ेंगे, इसके नोट्स बनाएंगे। भाई वो बने बनाए नोट्स दूसरे प्रोवाइड करा रहे हैं, आपको ऐसे आर्टिकल्स पढ़ने हैं जो कि आपके काम के हों, जो कि दूसरे कवर नहीं करा रहे। जैसे कि ये आपको मिलेगा यहाँ पर empowering nature with biocentric jurisprudence. कहने का मतलब क्या है कि हमारे पास कोर्ट्स है, हमारे पास लॉ है, हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके अंदर हम ऐसे जो सुप्रीम कोर्ट की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में ऐसा एक डिसीजन लिया इन the recent ruling जो कि आपका बायोसेंट्रिक जूरिस्प्रूडेंस रखता है। मतलब वो आपका जो नेचर है उसको इंपॉर्टेंस देता है, एंथ्रोपोसेंट्रिक बेसिस ऑफ लॉ को पीछे छोड़ देता है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर हो गया, मुझे लगता है इससे रिलेटेड क्वेश्चन आना चाहिए अगर हुआ तो। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो आपका सुप्रीम कोर्ट है या फिर जो आपका लॉ है, जो आपकी विधि है, वो किस दिशा में जा रही है। ठीक है, तो लॉज हमारे यहाँ पर बायोसेंट्रिक दिशा में जा रहे हैं, ना कि एंथ्रोपोसेंट्रिक दिशा में। इन सबको समझाऊंगा कि क्या होता है ये सब। आप देखिए यहाँ पर ये जो पहली इमेज है ये आपको दिखाती है इन the centre human खड़ा हुआ है, तो इसको कहेंगे एंथ्रोपोसेंट्रिज्म। और जो दूसरी चीज़ है यहाँ पर आपकी बीच में कुछ नहीं है, बीच में कुछ नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है। आप देखिए कि ह्यूमन कहाँ पर खड़ा हुआ है, ह्यूमन आपको दिखेगा कि वो एनवायरनमेंट के साथ में खड़ा हुआ है, मतलब हमें सर्वाइवल जो करना है वो सस्टेनेबल तरीके से करना है, और इसको कहा जाता है the biocentrism. मतलब जो आपका एनवायरनमेंट है, नेचर है, वो आपकी सेंटर में रहनी चाहिए। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है इन दोनों के बीच में। हुआ क्या है यहाँ पर आप ये देखिए, एक होती है हमारे पास ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो कि आपकी एंडेंजर्ड स्पीसीज़ है, और इस समय आप देखें तो सिर्फ 200 ही यहाँ पर अलाइव हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इससे रिलेटेड एक जजमेंट यहाँ पर दिया है और प्रोएक्टिव तरीके से यहाँ पर प्रोटेक्टिव विंग आपको सुप्रीम कोर्ट के अंदर बेसिकली इनको प्रोटेक्ट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक रूलिंग यहाँ पर दी है। रूलिंग जो है वो आपकी MK Ranjit Singh and others versus Union of India and others के केस में यहाँ पर दी गई है। और इन्होंने यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि <clears throat> देखिए, in all cases where the overheaded lines in the power exist, the government of Rajasthan and Haryana shall take steps forthwith to install bird diverter pending consideration of the conversion of overhead cables into underground power lines. तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बात कही है कि राजस्थान के अंदर, गुजरात के अंदर जहाँ पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, जितने भी ऐसी पावर की लाइन है जो कि आपकी आसमान में जाती हैं, उन सभी को यहाँ पर आप ख़त्म कीजिए, बर्ड डाइवर्टर्स का इस्तेमाल कीजिए, या फिर जो आपकी ओवरहेड केबल्स हैं उनको आप अंडरग्राउंड तरीके से बिछाइए। क्यों? क्योंकि उससे पक्षी यहाँ पर टकराते हैं। आप देखिए जो ओवरहेड पावर लाइन्स होती हैं, जो आसमान में लटके हुए बिजली के तार होते हैं, वो एक पोटेंशियल थ्रेट यहाँ पर बन जाते हैं for the species, not only आपका great Indian bustard but also all other जो बर्ड्स हैं उनके लिए भी। ओके, तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। आपका मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने 15 मार्च 2021 को अपने एफिडेविट में भी ये बात कही थी कि the great Indian bustard lacks frontal vision. Great Indian bustard के पास फ्रंटल विजन नहीं होता, जिसके कारण वो पावर लाइंस को डिटेक्ट नहीं कर पाते, और अगर वो डिटेक्ट कर भी लें बहुत ज़्यादा नज़दीक जा करके तो वो इतने हैवी होते हैं कि एकदम से अपने पाथ को मूव नहीं कर सकते, ठीक है। तो पाथ को एकदम से चेंज नहीं कर सकते, जिसकी वजह से यहाँ पर कोलिजन देखने के लिए मिलेगा और जो डेथ हम यहाँ पर देखते हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की वो देखने के लिए मिलेगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने इन सब के ऊपर यहाँ पर फटकार लगाई in the case of M K Ranjit Singh and others versus Union of India and others. तो इन सब केसेस को यहाँ पर यूज़ करो, ये बहुत ही लिमिटेड चीज़ें आती हैं, महीने में 2, 3, 4 ही आर्टिकल ऐसे निकल करके आते हैं और उनको स्किप करने का कोई चांस यहाँ पर नहीं बनता है। ओके, तो यहाँ से आपको ये पॉइंट यहाँ पर उठाना था कि इसको आप यूज़ करो ऐसे में जब आप लिख रहे हो एनवायरनमेंट से रिलेटेड, तो या फिर सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग वगैरह से रिलेटेड कि किस तरीके से एक्टिव तरीके से यहाँ पर वर्क किया जा रहा है in the environment sector. Okay, तो इन सब आर्टिकल्स को यहाँ पर यूज़ करो। दूसरी चीज़ आप यहाँ पर देखेंगे कि जब आप कोर्ट ने ये बात कही in protecting the birds, court ने यहाँ पर बर्ड्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए ये सब बातें कही, तो कोर्ट के अंदर हमें अफर्मेशन दिखी, हमें एम्फेसिस दिखा biocentric values of eco preservation. तो कोर्ट का जो फोकस गया वो आपका बायोसेंट्रिक वैल्यूज़ की तरफ गया जो कि इको प्रिजर्वेशन में जाती है। The philosophy of biocentrism क्या कहती है? ये कहती है कि the natural environment has its own set of right. बात समझ में आई आपको? तो प्रकृति के अपने राइट्स होते हैं, हम उससे उसके राइट यहाँ पर नहीं छीन सकते, which is independent of its ability to be exploited by और to be useful to the humans. ठीक है कि ह्यूमंस उसको यहाँ पर एक्सप्लॉइट कर रहा है, लेकिन हम उसके राइट्स को देखते हुए ही उसको एक्सप्लॉइट करेंगे। हम इतना ज़्यादा एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते कि आपका सस्टेनेबल जो वे है वो अनसस्टेनेबल तरीके से होने लगे। बात समझ में आई? तो कुल मिलाकर के बायोसेंट्रिज्म की जो पॉलिसी है, जो फिलोसफी है, वो यहाँ पर आपकी बात करती है कि जो नेचर है, जो प्रकृति है, उसके अपने कुछ राइट्स होते हैं और हम उनको नहीं त्याग सकते। ओके, तो इमेज देखिए, एंथ्रोपोसेंट्रिज्म की फिलोसफी में यहाँ पर ह्यूमन को ही सब कुछ माना जाता है और बायोसेंट्रिज्म की फिलोसफी में सभी को यहाँ पर इंक्लूड किया जाता है एक साथ, कोई छोटा नहीं कोई बड़ा नहीं, ह्यूमन भी इसके अंदर इंक्लूड किया जाता है। ओके, तो आप देखेंगे कि biocentrism often comes into the conflict with anthropocentrism. ये जो आपकी दोनों फिलोसफी हैं, इन दोनों के बीच लगातार कन्फ्लिक्ट यहाँ पर चलता रहता है। Anthropocentrism का मतलब यहाँ पर क्या होता है? इसका मतलब होता है कि all the species on the earth, जितनी भी स्पीसीज अर्थ पर हैं, human are the most significant, जो इंसान है वो सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, and all other resources on the earth, और जितने भी अर्थ पर जितने भी रिसोर्सेज हैं we justifiable exploited for the benefit of the human being, सिर्फ और सिर्फ इंसान के लिए बनाए गए हैं वो सब, और इंसान उनको एक्सप्लॉइट कर सकता है। तो सिंपल सी बात है, ये एंथ्रोपोसेंट्रिक आपको फिलोसफी यहाँ पर मिल जाएगी। तो ऐसी जो फिलोसफी हैं ये हमें पहले भी पॉलिटिक्स के अंदर देखने के लिए मिल चुकी हैं, जैसे एरिस्टोटल के जो वर्क हैं या फिर आपकी जो इमैनुअल कांट है, उन सब की फिलोसफी के अंदर हमको ये जो एंथ्रोपोसेंट्रिज्म की भावना है ये इन सब की फिलोसफी के अंदर देखने के लिए मिली है। याद रखिएगा ये सारे पॉइंट। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पर एक केस देखने के लिए मिलेगा जो कि है the snail darter case.
अच्छा, इस Snail Darter case के अंदर यहाँ पर हुआ क्या, तो Snail Darter case आपको बताता है एक्सेसिव एंथ्रोपोसेंट्रिज्म के बारे में। तो ये जो केस है आपका दिखाता है कि किस तरीके से आपका जो फिलोसफी ऑफ एंथ्रोपोसेंट्रिज्म यहाँ पर वर्क करती है। याद रखना, Biocentrism की बात नहीं कर रहा हूँ, एंथ्रोपोसेंट्रिज्म की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो एंथ्रोपोसेंट्रिज्म की फिलोसफी रियल वर्ल्ड में कैसे वर्क करती है, यूनाइटेड स्टेट्स का ये आपका केस है। तो ये मत समझना कि कमज़ोर केस है, हम एग्जाम में यूज़ नहीं कर सकते, आप यूज़ करिए, ठीक है, क्योंकि इंडिया में तो ऐसे केस देखने के लिए कम मिलेंगे। ओके, अब जो मिल रहा है वो ठीक है, जो हमें याद आ जाए पेपर में हमें वो लिखना है, ठीक है। ये अच्छा आपको केस यहाँ पर मिलेगा। इसके अंदर क्या है कि बेसिकली एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने यहाँ पर फिश की एक नई स्पीसीज़ डिस्कवर की थी जिसका नाम है स्नेल डार्टर। ओके, अब स्नेल डार्टर जो है वहाँ के आपकी जो स्पीसीज़ हैं उसके अंदर एंडेंजर्ड यहाँ पर डिक्लेयर की गई थी बाय the authorities. Okay, तो ये आपके जो स्नेल डार्टर है ये मिली थी आपकी in the little Tennessee river के अंदर। और ये जो रिवर है आपकी, इसके ऊपर बड़ा जो आपका डेवलपमेंट वर्क यहाँ पर चल रहा था, कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा था। अब ये सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए, इन्होंने कहा कि हमने एक स्पीसीज़ यहाँ पर खोजी है जिसका नाम है स्नेल डार्टर, और जो कि अथॉरिटीज़ के हिसाब से, एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस के हिसाब से एंडेंजर्ड है, और यहाँ पर जहाँ पर ये मिली है लिटिल टेनेसी रिवर पर, यहाँ पर डेवलपमेंट वर्क चल रहा है, इसके कारण ये जो थ्रेटन हो जाएगी यहाँ पर, इसीलिए हम चाहते हैं कि जो आपका वर्क है वो रुक जाना चाहिए, जो आपका कंस्ट्रक्शन चल रहा है वो बंद होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ठीक है, जो टेलिको रिजर्वायर प्रोजेक्ट यहाँ पर चल रहा है लिटिल टेलेसी स्नेल डार्टर पर, लिटिल टेलेसी रिवर पर, उसको यहाँ पर बंद किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि जो आपका Tennessee Valley Authority versus Hill के केस में कि जो स्नेल डार्टर है वो एंडेंजर्ड स्पीसीज़ है और आप जो है यहाँ पर कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते, कंस्ट्रक्शन बंद कर दिया। अब सरकार को यहाँ पर गुस्सा आ गया। सरकार ने यहाँ पर क्या किया कि अपना जो एनवायरमेंटल पॉलिसीज़ थी उन्हीं को चेंज कर दिया है। बात समझ में आई आपको? तो the Congress enacted a new law excluding retrospectively the snail darter from statutory protection. उन्होंने कह दिया, इन्होंने जो एक्ट था उसको अमेंड कर दिया। अमेंड करने के बाद यहाँ पर कहा कि भाई ऐसा तो कुछ भी नहीं है, ये तो हमारी एंडेंजर्ड स्पीसीज़ है ही नहीं। ओके, और प्रोजेक्ट यहाँ पर चलता रहा और फिश यहाँ पर सफ़र करती रही। बात समझ में आई आपको? तो ये आपको जो एग्जाम्पल मिला ये एंथ्रोपोसेंट्रिज्म का मिला या नहीं मिला कि आपने लॉ को ही चेंज करके जो स्पीसीज़ है उसका स्टेटस ही चेंज कर दिया। क्यों? क्योंकि आपको डेवलपमेंट वर्क जारी रखना था। ऐसा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के साथ ना हो, इसके लिए आपका सुप्रीम कोर्ट जो इंडिया का है उसने यहाँ पर बायोसेंट्रिक जुरिस्प्रूडेंस का जो इशू है यहाँ पर दिया। बात समझ में आई आपको? ये चीज़ आपको पता लगेगी। ऐसी ही पहले भी अगर हम ये ऐसे डिसीज़न लेते तो हो सकता है जो स्पीसीज़ यहाँ पर ख़त्म हो गई हैं, जैसे कि जो आपका अफ्रीकन लायंस मिलेंगे जो कि पहले 4,50,000 थे लेकिन अभी 20,000 के करीब हैं। यहाँ पर आपको मिलेगा कि सुमात्रा है, बोर्नियो है, यहाँ से ओरंगुटान्स गायब हो गए हैं, एक्सटिंक्ट हो गए हैं। ओके, राइनोज यहाँ पर ख़त्म होते चले जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमें उनका मेडिकेशन वैल्यूज़ चाहिए, हमें उनके सींग चाहिए, हॉर्न्स चाहिए, ठीक है। तो ये स्लोली बिकम एक्सटिंक्ट यहाँ पर हो रहे हैं। ओके, मेडागास्कर के अंदर भी आपको लेमूर्स की पॉपुलेशन यहाँ पर बहुत ही कम मिलेगी।
जो कि प्राइमेट्स हैं, ये सब यहाँ पर ख़त्म होते चले जा रहे हैं। IUCN के हिसाब से देखें तो 37,400 स्पीसीज़ हैं ऐसी जो कि आपकी एंडेंजर्ड हैं, और ये लिस्ट यहाँ पर बढ़ती चली जा रही है। तो हमें ऐसे डिसीजंस लेने की ज़रूरत है, जी हाँ बिल्कुल है, ठीक है। यही आर्टिकल आपसे पूछा जा सकता है और यही क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि इस तरीके से आपकी एंडेंजर्ड स्पीसीज़ यहाँ पर बढ़ रही हैं, क्या आप चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को या फिर आपकी जो लॉज हैं उन सभी को बायोसेंट्रिक होना चाहिए। बात समझ में आई? वीडियो बड़ी हो रही है, होने दो, कुछ सीखने के लिए तो मिल रहा है। सम ग्रीन शूट्स की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर मिलेगा कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सब कुछ लिखा हुआ है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है एनवायरनमेंट को जो है वो प्रोटेक्ट करना है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ह्यूमन जो है उसके राइट्स भी लिखे हुए हैं, लेकिन एनवायरनमेंट के कोई पर्टिकुलर राइट्स नहीं लिखे हुए, ठीक है। हाँ, हमने कह दिया कि हमारा राइट है, हम जो है जो हमारा ड्यूटी है वो हम एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करेंगे। नहीं, हमारी कर्तव्य हमने उसको बनाया है, हमने उसको राइट का दर्जा नहीं दिया। राइट तो सिर्फ ह्यूमंस के दिए गए हैं, ठीक है, बात समझ में आपको। तो the Constitution is significantly silent on any explicitly stated binding legal obligation we owe to our fellow species and to the environment that sustain us। तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर किसी भी तरीके की लीगल बाइंडिंग ऑब्लिगेशन नहीं है कि आपको एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना है, आपको एनवायरनमेंट के राइट्स को बचा करके रखना है। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ से पता होना चाहिए। लेकिन अब यहाँ पर क्रेडिट दिया जा रहा है जुडिशरी को, जिसने यहाँ पर इस तरीके का डिसीजन लिया ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बचाने के लिए और अलग अलग तरीके की जो बर्ड्स हैं उनको बचाने के लिए इस तरीके का डिसीजन यहाँ पर लिया गया, जो कि आपका प्रिंसिपल ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बेस पर है। और साथ ही आप देखेंगे कि आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ भी प्रोवाइड करता है। क्यों? क्योंकि अगर आपकी स्पीसीज़ खत्म हुई तो इधर आपका मनुष्य जो है वो पूरा का पूरा ख़त्म हो जाएगा। इस इधर से आपकी सारी की सारी जो और स्पीसीज़ हैं उन सभी पर इम्पैक्ट पड़ेगा, तो राइट टू लाइफ पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। बात समझ में आपको? तो ये चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगी कि जो जजमेंट यहाँ पर लिया गया है MK Ranjit Singh वाले केस में, तो ये आपको दिखाता है कि हाँ, इंडिया का जो कोर्ट है वो कुछ हद तक बायोसेंट्रिक जा रहा है। ओके, ये चीज़ आपको देखनी है। उसके बाद ये लास्ट स्लाइड है और लास्ट स्लाइड के अंदर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि the piece of legislation are slowly evolving that fall in the category of the right of nature laws. तो हम ऐसे लेजिस्लेशंस लेकर के आ रहे हैं जो कि राइट टू नेचर को दिखाते हैं। ओके, तो जैसे आपको दिखेगा the seeks to travel away from a anthropocentric basis of law to the biocentric one. तो एंथ्रोपोसेंट्रिज्म से बायोसेंट्रिज्म की तरफ को ये चीज़ें जा रही हैं। जैसे और कंट्रीज़ की भी बात कर सकते हैं, इक्वाडोर जो है यहाँ पर आपका सितंबर 2008 के अंदर पहला कंट्री बन गया वर्ल्ड का जिसने राइट ऑफ नेचर को अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा। इंडिया क्यों नहीं कर सकता? करना चाहिए, पर यहाँ पर होगा नहीं, ठीक है। बोलीविया की बात कर लेते हैं। बोलीविया ने यहाँ पर ज्वाइन किया है the movement by establishing the right of nature laws to, इन्होंने भी राइट ऑफ नेचर्स को अपने लॉज डिक्लेयर किए हैं। पिट्सबर्ग पेनिनसुला नवंबर 2010 की अगर हम बात करें तो ये आपका पहला मेजर म्यूनिसिपलिटी बन गई है यूनाइटेड स्टेट्स की जिसने राइट्स ऑफ नेचर को रिकॉग्नाइज किया है। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। As a first step these laws empower people in community to step into the shoes of mountain streams and forest ecosystem. इन सबको बचाने की कोशिश करें। ऐसे लॉज हम यहाँ पर बनाते हैं जिसमें पीपल्स को पावर दी जाती है, कम्युनिटी एंगेजमेंट की यहाँ पर बात की जाती है, right of those local communities जो कि आपकी सस्टेन रख सकती हैं फॉरेस्ट को, उनके लिए यहाँ पर ऐसे राइट्स बनाए जाते हैं कि वो एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट रखें। These laws like the constitution of countries that they part of are still work in process. कुछ कंट्रीज़ में ऐसे काम यहाँ पर चल भी रहे हैं और इंडिया में भी अब आपको ये जजमेंट देखने के लिए मिला। तो इन टाइम्स जब ऐसी सिचुएशन पूरे देश में चल रही है, पूरे संसार में चल रही है, क्लाइमेट चेंज की बातें हो रही हैं, ओके, अलग अलग पेंडेमिक्स यहाँ पर आ रहे हैं, अलग अलग बीमारियाँ यहाँ पर आ रही हैं, तो ऐसे में जो ये आपका सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है जो कि M.K. Ranjitsinh के केस में आपको देखने के लिए मिला, ये जो बायोसेंट्रिक प्रिंसिपल्स के बेस पर था और बात करता है coexistence of the nature and human also, and coexistence is a shoot in the arm for the nature conservation. Okay, तो ये बहुत ही पॉजिटिव स्टेप देखने के लिए मिला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। One does hope that the respective governments implement the judgement of the court. उम्मीद की जाती है कि आने वाली सरकारें कोर्ट के इस जजमेंट को यहाँ पर लागू करें। And the fate of the great Indian bustard does not go away with the snail darter. और इंडियन जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है उसका भाग्य यहाँ पर बदल जाए, ऐसा ना हो कि वो Snail Darter की तरह ही चेंज हो। अब ये ऐसा क्या कर सकते हैं कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को आपकी जो स्पीसीज़ है वो एंडेंजर्ड स्पीसीज़ की लिस्ट में से ही हटा दें, लो पावर लाइन्स ऊपर ही लगाएंगे, क्या कर लोगे, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर नहीं होनी चाहिए, जो गवर्नमेंट है उसको भी सुधरना पड़ेगा और सुप्रीम कोर्ट ने अच्छा रूल यहाँ पर दिया है। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, ज़्यादा और डिस्कस ना करते हुए वीडियो को बंद करते हैं। Thanks for watching, take care.